Hi friends, we are going to solving this question. Question को देखते हैं, ठीक है। The units digit of a two digit number is three and seven times the sum of the digits is the number itself. Find the number. देखो क्वेश्चन कह रहा है कि टू डिजिट नंबर का जो यूनिट डिजिट है, मतलब टू डिजिट नंबर का जो यूनिट डिजिट है वह आपका थ्री है, ठीक है। और उसके बाद कह रहा है कि आपका जो नंबर है उस नंबर के डिजिट का सम, उस नंबर का डिजिट के सम, सम का जो सेवन टाइम्स खुद वह नंबर ही है, खुद वह नंबर ही है। तो देखो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमारा टू डिजिट नंबर क्या होता है, ठीक है। तो देखो आप देखते हो टेन से लेकर नाइन्टी नाइन तक आपका क्या होता है, यह टू डिजिट नंबर होता है। होता है कि नहीं होता है? क्योंकि उसमें टू डिजिट होता है, फर्स्ट सेकंड फर्स्ट सेकंड, उसमें टू डिजिट होता है। जब इसके पीछे आओगे तो नाइन आ गया, इसके आगे जाओगे तो हंड्रेड आ गया, तो ये आपका यूनिट डिजिट हो गया और ये आपका थ्री डिजिट हुआ। लेकिन हमको ना तो यूनिट, यूनिट डिजिट के बारे में, अ, डिस्कस करनी है, वो आपका वन डिजिट के बारे में, ना थ्री डिजिट के बारे में, ओनली हम लोग को डिस्कस करनी है टू डिजिट नंबर के बारे में, ठीक है। तो देखो सपोज आपका टेन से लेके नाइन्टी नाइन तक ले कोई भी डिजिट, कोई भी नंबर हो, उसमें टू डिजिट होते हैं। तो कोई भी हम नंबर ले लेते हैं, मान लो कि हम फोर्टी सेवन नंबर लेते हैं। देखो इसमें टू डिजिट है, एक दो, दो डिजिट है, तो इस वाले को कहते हैं हम क्या, यूनिट्स डिजिट, ठीक है, यूनिट्स डिजिट कहते हैं। और इसको हम कहते हैं टेंस, टेंस डिजिट कहते हैं, ठीक है। इसको यूनिट डिजिट और इसको टेंस डिजिट। तो देखो फोर्टी सेवन जो है वह कैसे फोर्टी सेवन बना है, तो देखो यहाँ पे आपका फोर है, फोर कौन से प्लेस पे है, टेंस प्लेस पे, इसका मतलब फोर में टेन से मल्टीप्लाई हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो है प्लस सेवन है, तो सेवन कौन से प्लेस पे है, यूनिट प्लेस पर, इसका मतलब है कि उसमें वन से मल्टीप्लाई हुआ है, ठीक है। तो देखो फोर इंटू टेन कितना हुआ, forty plus seven into one seven, forty plus seven forty seven आ गया, ठीक है। सेम प्रोसीजर जो इसमें अप्लाई हुआ है वही, वही प्रोसीजर आपका इस क्वेश्चन में भी अप्लाई होगा, ठीक है, सॉल्यूशन में, ठीक है। तो देखो तो आपको दे दिया पहले कि आपका यूनिट डिजिट क्या है, थ्री है। तो देखो यूनिट डिजिट मान लो कोई भी आपका सपोज कुछ समझ लो, कुछ समझो कि आपका कोई भी एक नंबर है, टू डिजिट वाला कोई नंबर है, लेकिन उसका जो यूनिट डिजिट है वह यूनिट डिजिट हमको दिया हुआ है, ठीक है। यूनिट डिजिट दिया है तो यूनिट डिजिट क्या होगा, देखो यूनिट डिजिट आपका थ्री दिया है लेकिन उसमें टू डिजिट होता है। तो मान लो यहाँ पे, यहाँ पर थ्री हो गया, मान लो ये थ्री, देखो यहाँ पे सपोज मान लो यहाँ थ्री हो गया, लेकिन इसमें टेंस डिजिट के बारे में कोई चर्चा नहीं है। तो हम क्या करते हैं, कुछ पल के लिए मान लेते हैं कि हमारा जो टेंस डिजिट है वह एक्स है, ठीक है। तो देखो टेंस इसको मान लेते हैं, let the tens digit be x, मान लेते हैं कि हमारा जो टेंस डिजिट है वह एक्स है, ठीक है। तो देखो हमारा यूनिट डिजिट भी मिल गया, टेंस डिजिट भी मिल गया, ठीक है। लेकिन जब आपका यूनिट और टेंस डिजिट दिया होता है तो उससे नंबर का फॉर्म कैसे बनता है, नंबर कैसे फॉर्म होता है, तो आपने देखा जो टेंस प्लेस पे है उसे टेन से मल्टीप्लाई कर दो, देन उसके बाद ऐड करो, उसके बाद जो यूनिट प्लेस पे है उसे वन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो आपका जो नंबर बनेगा, नंबर जो होगा आपका क्या होगा, नंबर होगा क्या होगा, मतलब टेंस प्लेस पे क्या है, एक्स है, इसका मतलब कि इसमें टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, उसके बाद जो है ऐड करें देन थ्री को वन से, क्योंकि थ्री जो हमारा वन यूनिट प्लेस पे है, ठीक है। तो देखो एक्स इंटू टेन आपका टेन एक्स प्लस थ्री। तो देखो जब हमारा टू डिजिट नंबर का अगर डिजिट दिया हो और उस डिजिट से नंबर बनाना हो तो हम क्या करेंगे, जो टेंस डिजिट है उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे और जो यूनिट डिजिट है उसको वन से मल्टीप्लाई कर देंगे और उसके बाद दोनों डिजिट को ऐड कर देंगे, ठीक है, कोई डाउट नहीं है। उसके बाद जैसे ही हमारा नंबर फॉर्म हुआ, अब क्वेश्चन कर रहा है according to question, according to question. अब क्वेश्चन कर रहा है कि जो आपको दोनों डिजिट है, अगर आप दोनों डिजिट का सम करते हो और उस सम का सेवन टाइम्स कर देते हो तो सम करने, देखो अगर मान लो टू डिजिट नंबर है और टू डिजिट नंबर है और दोनों डिजिट को, दोनों डिजिट के जब आप सम करते हो और सम करने के बाद उसको सेवन टाइम्स क्या करते हो, उसको सेवन टाइम्स इंक्रीज करते हो, मतलब उसको सेवन से मल्टीप्लाई करते हो। जैसे ही आप उसको सेवन टाइम्स करते हो वह सम ऑफ डिजिट को, तो वह जो होता है खुद जो है वह नंबर के इक्वल हो जाता है, मतलब नंबर हो जाता है। इसका मतलब देखो मान लो कि आपका यह क्या है, थ्री जो है टेंस डिजिट है, उसके बाद जो होता है एक्स जो है क्या है, सॉरी थ्री जो आपका यूनिट डिजिट है, यूनिट डिजिट है, और एक्स जो है आपका क्या है, टेंस डिजिट है। अब इसका सम तो कर दिया, लेकिन कह रहा है जब इसके सम का सेवन टाइम्स सतगुना, इसके साथ सेवन टाइम्स मल्टीप्लाई करो, मतलब इसका मतलब सेवन टाइम्स। तो देखो तो अब क्वेश्चन समझो, जो उसके टू डिजिट वाले नंबर के डिजिट के डिजिट को जब हम सम कर रहा हूँ और उसको जैसे ही हम सेवन टाइम्स कर रहे हैं, सेवन टाइम्स उस नंबर, उस डिजिट को, उस डिजिट के सम को सेवन टाइम्स जैसे ही कर रहे हैं, तो वो हमारा जो है वह खुद जो हमारा नंबर है वह नंबर मिल जा रहा है। इसका मतलब नंबर क्या है आपका टेन एक्स प्लस थ्री, मतलब जो है जैसे ही सम ऑफ डिजिट को सेवन टाइम्स कर रहे हो तो वह आपके खुद जो है नंबर के इक्वल हो जा रहा है, ठीक है। तो आपका टेन एक्स प्लस थ्री हो गया, ठीक है। तो देखो सेवन इंटू थ्री कितना हुआ, twenty one, seven into x, seven x equal to ten x plus three. तो देखो ट्वेंटी वन आपका थ्री प्लस में इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो ten x minus seven x, twenty one में से जब थ्री जाए कितना होगा आपका जो एटीन होगा, ठीक है, एटीन होगा इक्वल टू टेन एक्स में से सेवन एक्स गया आपका कितना होगा three x, then eighteen by three equal to x, three आपका थ्री सिक्स जा कितना होता है एटीन होता है, ठीक है। तो मीन्स आपका x इक्वल टू कितना आया सिक्स आया, ठीक है। जैसे ही आपका x इक्वल टू सिक्स आया तो आपसे पूछा है तो नंबर बताइए, तो नंबर क्या होगा वो भी देख लेते हैं। तो देखो हमने नंबर को क्या एज्यूम किया था, तो आपका नंबर जो आया था ten x, ten x plus three यही ना नंबर था आपका। तो देखो टेन को आप क्या चीज को मल्टीप्लाई करोगे, एक्स है तो एक्स क्या है सिक्स है प्लस थ्री हो गया, मतलब टेन इंटू सिक्स कितना हो गया सिक्सटी प्लस थ्री मतलब सिक्सटी थ्री हो गया, ठीक है। तो आपका नंबर कौन था सिक्सटी थ्री था, ओके। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे, आप मुझसे जो होता है व्हाट्सएप के माध्यम से या टेलीग्राम के माध्यम से उसे अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो, ठीक है। Okay, thank you.